Welcome to my channel TheInvisibleTrader. Hope आज लोगों ने भी धुआंधार पैसे कमाए होंगे। हमारा व्यू बहुत क्लियर था, दो तीन चीजें हमने बोली थी कि bank Nifty में मंडे हमें एक रेड कैंडल दिखेगा, पर that will be a bear trap, आपको पी नहीं लेना है। और देखो ये दो बार रिटेस्ट हुआ है ट्रेंड लाइन से, उसके ऊपर gap up and market upside. मैंने क्या बोला था कि मार्केट अगर गैप अप हो जाता है और बड़ा गैप अप हो जाता है तो वेरी हाई चांसेस के मार्केट आपको एक डायरेक्शनल पॉजिटिव साइड देगा। स्लो जा सकता है बट डायरेक्शनल जाएगा, right. That's what bank Nifty did. Nifty में थोड़ा सेल ऑफ देने के बाद मार्केट ने रिकवर किया। मैं बताता हूँ रीजन क्यों है। आ, देखो अभी यहाँ पे हमारी बाइंग जोन बन गई, ये तो कटेगा नहीं, छोड़ो, यहाँ तक आएगा भी नहीं, मुझे नहीं लगता कि दोबारा यहाँ पे आने वाला है मार्केट। हमारा व्यू बहुत क्लियर था, मंडे बियर ट्रैप के बाद हमें एटलीस्ट वेडनेसडे तक पॉजिटिव साइड में रहना है। ग्लोबल मार्केट आज भी थोड़ा पॉजिटिव है, नास्दाक थोड़ा सा कमजोर है, which is okay, but it is still positive in nature. I hope कि दिन भर पॉजिटिव रहे। मार्केट फ्लैट भी क्लोज कर देता है ग्लोबल तो भी हमें कोई घबराने की जरूरत नहीं है, unless it is really really bad negative. Heavy negative हो जाता है तो फिर ट्रेड हमारी अलग हो जाएगी। मेरे व्यू पे ट्रेड मत करना। ग्लोबल मार्केट अगर हैवी नेगेटिव होता है पर मुझे नहीं लगता कि हैवी नेगेटिव होगा। फ्लैट ओपन भी होगा तो हमारा व्यू काम करेगा। देखो bank Nifty कल थोड़ी सी आ, आ, क्या बोलते हैं कंफ्यूजिंग ट्रेडिंग है। आज की ट्रेडिंग की पहले बात करते हैं, कल की। आज की ट्रेडिंग में देखो मार्केट में ये सिनेरियो हमने डिस्कशन नहीं किया था, सुपर हैवी गैप अप में हम bank Nifty में क्या करेंगे, राइट। बट जो लोग मेरे वीडियो बहुत रेगुलर देखते हैं उनको पता है सेल जोन में कभी भी मार्केट सपोर्ट लेता है ये हमेशा ऊपर ही जाता है डायरेक्शनल, राइट। और हमने मोमेंटम की बात करी थी कि यहाँ पे ओपन हुआ तो बड़ा मोमेंटम हो गया तो समझ लेना कि मार्केट दिन भर पॉजिटिव रहेगा, राइट। बट ये सिनेरियो हमने कवर नहीं किया था because we are not expecting a heavy gap up in bank Nifty. But ये बहुत बार ये पैटर्न में मैंने आपको वीडियो बना के दिखाया है, प्रूफ किया है, और हर एक बार every time this pattern has given us money and directional money, specially on the bull run, okay. तो जो लोग नए वीडियो देख रहे हैं वो भी समझ लें कि सेल जोन में जब भी, भी अपना इंडेक्स सपोर्ट लेता है तो उसको हम कभी भी सेल नहीं करते हैं, हम हमेशा बाय ऑन डिप्स रहते हैं। और हमने देखा है दिन भर ये बाय ऑन डिप्स में रहता है। Bank Nifty की व्यू यही था, वैसे प्रेडिक्शन भी हमारा वही था bank Nifty का। एक लेवल हम लोग जो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि 41,000, ये जो लेवल 41,500 सेल जोन के आसपास या 450 तक मार्केट एटलीस्ट एक बार आ जाएगा, बट वो आया नहीं, मार्केट आया 400 तक, 41,400 तक, 50 पॉइंट से रुक गया, but which is okay, okay. And this is the level for today also, जहां पे bank Nifty ने बहुत ब्यूटीफुल सपोर्ट लेके ऊपर गया है। है डायरेक्शन देखो, डायरेक्शन अगर आपका सही हो, मार्केट अगर छोटा मूवमेंट देता है तो भी आप बहुत बड़े पैसे बना लेते हो, ठीक है। That is what my experience is.
Nifty में हमने क्या, देखो Nifty में क्यों ऊपर नहीं गया और Nifty क्यों गिरा, आपको अगर ध्यान होगा मैंने आपको 720 730 का एक कैपिंग लेवल दिया था और बोला था by chance market <clears throat> bonus point भी देता है हमको तो ये 750 तक मैक्सिमम जाने की पॉसिबिलिटीज है। अगर देखोगे मार्केट 750 तक ही गया है और 750 के बाद ये फॉल आ गया है। देखो इसके बाद मार्केट में स्पेस नहीं था, 17,800 आज आने वाला नहीं था, मोटा मोटा वो आएगा तो कल आएगा, वेडनेसडे को आएगा मोटा मोटा, जो हमारी वीकली टारगेट है। होपफुली होपफुली कल ये आ जाए। और आ, हमारी आ, जो एक व्यू थी बाय ऑन डिप्स की, अगर देखो ये फॉल तो हो ही गया। Bank Nifty की ट्रेडिंग तो बहुत बढ़िया थी आज, Nifty वालों के लिए जिनको हार्ट अटैक लगा होगा, मैंने बोला था लंच के बाद एक बार बाय कर लेना, right, that's what I said कि लंच। और अगर आप देखोगे एक बजे के बाद मार्केट ने आपको बाय ही दिया है। ये वाला इतना बड़ा फॉल हमारा एक्सपेक्टेड नहीं था, बट इट वाज ओके, क्योंकि यहाँ पे हमारी सेल जोन के आसपास बन गया था तो ये सेल मिल गया, which is okay. But ultimately market ने 7022 के आसपास क्लोज किया है। और मैंने कल बोला था अगर मार्केट 7720 30 के आसपास क्लोज कर देता है ट्यूसडे, वेरी हाई चांसेस कि हम 17,800 का लेवल टच कर जाएं वेडनेसडे। कभी भी डे एंड तक तो आ ही जाएगा, बट कभी भी दिन भर में कभी भी ये 17,800 का एक लेवल टच कर सकता है Nifty. और 17,800 not only it's a round level but it's, it's a very very powerful level. ये मैंने वीकली वीडियो में भी बना था, इसलिए इसको इतना मोटा करके मैंने रखा हुआ है। तो कल जो है, देखो कल जो है, है तो हमारा बुल रन मोटा मोटा है, बट साइज तो हम प्रेडिक्ट कर ही नहीं सकते कि मार्केट क्या साइज हमें देगा, we can't predict the size. तो हमें एक रीजनेबल टारगेट 17,800 का रखना चाहिए, उसके बाद मार्केट जितना जाए बोनस है। वैसे तो कैपिंग लेवल 820 के आसपास है, मुझे नहीं लगता मार्केट 17,820 से ऊपर मार्केट जा सकता है, but I will not restrict myself tomorrow. There is no restriction tomorrow के मार्केट कितना जा सकता है। लेवल तो हमने बनाया है, बट रीजनेबल टारगेट 17,800 होना चाहिए। क्या आप 17,800 पे सेल करोगे? कर सकते हो, एक रिएक्शन आएगा, बट स्कैल्पिंग लेना है। इसमें 20 पॉइंट आएगा, 30 पॉइंट आएगा, we don't know, 40 point आएगा, we don't know, but I would not personally sell it, rather than I would wait for the dip, and उसी डिप को फिर हम बाय करके 820 तक एक टारगेट भी देख सकते हैं। ठीक है, ठीक है, ले सकते हो यहाँ पे, बट स्कैल्पिंग करना, क्योंकि पावरफुल लेवल है, रिएक्शन तो मारेगा, एक बार रिएक्शन तो मारेगा, 20-30 पॉइंट का रिएक्शन मिनिमम मार सकता है। स्कैल्पिंग अगर उठाना है 10 पॉइंट का ऑप्शन तो उठा सकते हो, अदरवाइज सेल में मत रहना।
कल, कल जो मैंने आ, ये दिया है, कॉशन दिया है, वो पहला पंद्रह मिनट का कॉशन दिया है मैंने कि शायद पंद्रह मिनट वेट कर जाओगे तो शायद मार्केट आपको एक अच्छा बाय साइड दे सकता है। नाइन थर्टी के बाद, नाइन फोर्टी स्पेशली नाइन फोर्टी के बाद टिल द डे एंड हम एक again directional move positive side market में देख सकते हैं, ठीक है। और टारगेट हमारा यही रहेगा। देखते हैं कल क्या होता है। कॉन्ट्रा कैसे करोगे अगर हमारा व्यू गलत जाता है, कॉन्ट्रा कैसे करोगे? कॉन्ट्रा के लिए कल भाई टाइम नहीं है, क्योंकि मेरी जो एक्चुअल ट्रेडिंग चालू हो रही है वो नाइन थर्टी नाइन फोर्टी के बाद ही चालू हो रही है, विच इज ऑलमोस्ट एक घंटा खत्म हो गया। एक घंटे में अगर मैं डिसाइड नहीं कर पा रहा हूँ ट्रेंड तो कॉन्ट्रा मैं नहीं खेलूंगा, इसलिए कल कॉन्ट्रा मत खेलना, बट लेवल के बेसिस पे खेल सकते हो। लेवल अगर मैं दूं आपको, देखो यहाँ पे बाई जोन है, ये सबको पता है ये बाई जोन में मार्केट रिएक्शन करता है, तो ये लेवल पे मिला तो ब्लाइंड बाय मारने का 17,670, दैट मीन्स मार्केट अगर 50 पॉइंट नीचे आ जाता है या 50 पॉइंट गैप डाउन हो जाता है या फ्लैट ओपन होके नीचे गिर जाता है पहला 15 मिनट में, we don't know first 15 minute क्या करेगा मार्केट, ठीक है, कर देता है। तो इस लेवल से 940 में एक बाय अटेम्प्ट आपका बनता है, जिसमें आप पूरे दिन भर बाय ऑन डिप्स में रह सकते हो। उस केस में मार्केट 17,800 आएगा या नहीं आएगा वी डोंट नो, बट हमें बाय ऑन डिप्स में रहना है दिन भर। क्लियर? आ, ये सिनारियो में, ठीक है, मैं ड्रॉ भी कर देता हूँ। मतलब मार्केट फ्लैट ओपन होता है या गैप डाउन ओपन होता है, आ जाता है, ये बाई जोन को टच करता है, स्पेशली लेवल 17,675 से, फिर ये स्लो हो जाए बढ़ा जाए, वी डोंट नो, बट हमें बाई ऑन डिप्स में ही रहना है मार्केट में। पी सेलिंग आप कर सकते हो अगर आप ऑप्शन सेलर हो, ठीक है, बहुत क्लियर। टारगेट यहाँ से अगर मार्केट जा रहा है तो टारगेट आएगा नहीं आएगा we don't know, but sell नहीं करेंगे कल, ओके राइट, इस सिनेरियो में स्पेशली। नाउ मार्केट अगर गैप अप ओपन करता है, जो चांसेस लग रहा है, या माइल्ड ओपन होके ऊपर जाता है, तो उस केस में ना ये जो पहला ब्रेकआउट देगा वो ये डे हाई काट रहा है बोल के सीधा ट्रेड मत ले लेना, जा सकता है market, we don't know, but as a price action trader मैं कल स्पेशली हम डे हाई कट पे ले लेते हैं स्कैल्पिंग, बट कल मैं नहीं करूंगा, मैं वेट करूंगा इसको रिट्रेस करने के लिए, और फिर इस ये सपोर्ट से फिर मैं सत्रह हजार आठ सौ, सेवनटीन थाउजेंड एट ट्वेंटी के आसपास का लेवल मैं लूंगा, ठीक है। ये शायद मौका आपको मिलेगा नहीं मिलेगा वी डोंट नो। अगर आप इतना लॉस झेल सकते हो ये ब्रेकआउट लेने के बाद, वैसे जहां से आपने एंट्री किया उसके पाँच दस पॉइंट का स्टॉप लॉस ही आपका स्टॉप लॉस रहेगा, पॉइंट का स्टॉप लॉस, बट अगर ये रेड कैंडल झेल सकते हो तो ले लेना, otherwise retest would be a good strategy to buy. Clear everybody? दोनों ही केसेस में मेरा बाय ऑन डिप्स है, ओके। गैप डाउन हो गया तो गैप डाउन हो गया तो बाई ऑन डिप्स है ये लेवल से डेफिनेटली, और गैप अप हो गया तो रिट्रेसमेंट में मेरा बाई ऑन डिप्स रहेगा दिन भर का। ठीक है, काउंटर के लिए कल टाइम नहीं मिलेगा तो उसके लिए मेरे को गाली मत देना। देखो Bank Nifty में थोड़ी सी प्रॉब्लम है कल। ओके, प्रॉब्लम ये है कि ये है हमारा एक सेल जोन, इसको हमें एक्सटेंड करना पड़ेगा, बट ये थोड़ा सा वीक है। ओके, तो इस तरह के लेवल्स पे ट्रेडिंग दो तरह से होती है। पहली चीज देखो, ऐसा तो होगा नहीं, but by chance market gap down हो गया, पहला पंद्रह मिनट में अगर बड़ा कैंडल, आज जैसे पहला फाइव मिनट में बड़ा कैंडल बना, अगर बना भी देता है तो इस एरिया से आप कभी भी बाय कर सकते हो। Forty one thousand two hundred to forty one thousand, sorry forty one thousand one hundred seventy to forty one thousand two hundred, ये जोन से आप कभी भी मार्केट में बाय कर सकते हो। स्टॉप लॉस आपका सिर्फ बीस पॉइंट का रहेगा। ओके, मुझे नहीं लगता मार्केट इस लेवल के नीचे जाएगा, 150 के नीचे मार्केट नहीं जाएगा। उस केस में आज जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि forty one thousand four fifty five hundred के आसपास मार्केट आ जाएगा, शायद कल आ जाएगा। ओके, उस केस में जाने को ऊपर कुछ भी जा सकता है, बट 41,500 का एक टारगेट हमारा बनता है। सेकंड सिनेरियो हमारा बनता है फ्लैट ओपन हो या हल्का गैप अप अगर मार्केट ओपन हो जाता है तो फिर हम वेट करेंगे ये सेल जोन को ये काटे। 41,500 के ऊपर ही मेरी ट्रेड बनेगी और सिर्फ 200 पॉइंट की ट्रेड बनेगी ये जोन तक। 700 जाने को ये 800 जा सकता है, जो हमारा वीकली टारगेट है, ये मोटा रेड लेवल है। 800 तक जाएगा नहीं जाएगा I don't know, but 41,700 तक आ जाएगा अगर ये जोन कट गया मॉर्निंग में ही। 41,700 तक मार्केट डेफिनेटली आ जाएगा। ओके, ठीक है, एक लेवल यहाँ पे है बट ये लेवल डेफिनेटली कल आ जाएगा अगर गैप अप सिनेरियो हुआ है। बाकी आज जो सिनेरियो हमने मिस किया कल अगर होता है, ये सेल जोन का सपोर्ट है, सबको पता है। अगर मार्केट हैवी गैप अप करके सेल जोन सपोर्ट लेता है फिर तो दिन भर पॉजिटिव ही है, आज का सिनेरियो रिपीट हो जाएगा। ओके, उस केस में 41,000, ये सिनेरियो में 41,800 आएगा। अगर मार्केट इस लेवल के नीचे से सेल जोन काट के ऊपर जा रहा है तो शायद ना आए, 700 तक आएगा। ठीक है, एवरीबॉडी इज क्लियर। दोनों सिनेरियो में बाय ऑन डिप्स है, गैप अप हो गैप डाउन हो, ये जोन की ओपनिंग के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितनी स्ट्रांगली बाइंग में रहोगे और टारगेट आपका क्या होगा। अगर ऊपर ओपन होता है 800 का टारगेट रहेगा after the buy on dips. अगर नीचे या जोन से जाता है तो आपका 41,700 का टारगेट रहेगा buy on dips after 940। Clear everybody? बाकी नीचे का सिनेरियो बता दे, बता दिया है। देखो मार्केट बहुत नीचे नहीं जाएगा। मार्केट ने अगर आपको 200 पॉइंट का फॉल दे दिया ना, आपको आंख मूंद के वो पकड़ लेना है। मार्केट भले ही धीरे धीरे ऊपर जाए बट वो जाएगा ऊपर। ठीक है, एवरीबॉडी इज क्लियर। इसी व्यू के साथ ट्रेड करेंगे और बाकी जो होगा लाइव में देखेंगे। आप मेरे को अगर पर्सनली पूछोगे कि मार्केट कैसे बिहेव करना चाहिए, मेरे हिसाब से मार्केट माइल्ड गैप अप करना चाहिए और गैप अप करने के बाद पहला पंद्रह मिनट कंफ्यूज करके ये स्विंग में सपोर्ट लेके फिर मार्केट को ऊपर एक बार जाना चाहिए। एटलीस्ट 700 टू 750, 800 तक भी मार्केट पहुंच सकता है। अगर मार्केट 41,800 तक कल डे एंड में पहुंच जाता है, सारे बुल पोजीशन आपको कट करना है, ठीक है, क्योंकि एक ही दिन बचेगा थर्सडे का, कोई रिस्क नहीं लेने का। हमारा टारगेट सिर्फ वेडनेसडे तक bull on buy on dips का था, थर्सडे खिचड़ी होगा, ऊपर भी जा सकता है, वी डोंट नो, देखेंगे, बट हम इतना रिस्क नहीं लेंगे। वेरी क्लियर, बहुत क्लियर रहना, स्पेशली ऑप्शन बायर्स, ठीक है। 41,800 पहुंच गया, वीकली टारगेट आ गई। 17,800, 820 पहुंच गया, हमारा वीकली टारगेट आ गया, वीकली टारगेट आ गया, खत्म, क्लोज कर देना अपने पोजीशन, ठीक है। बाकी जो होगा लाइव में देखेंगे। Thank you very much, good night, जय माता दी।